नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं Learn Well चैनल। तो दोस्तों आज हम लोग वाउचर के अंदर narration में कुछ फील्ड्स को ऐड करके देखेंगे, जैसे कि ऑटोमेटिक narration कैसे लेके आना है, narration का साइज हम लोग कैसे बढ़ा सकते हैं। जैसे अभी छोटा बॉक्स दिख रहा है, इसको पूरी फुल साइज का कैसे कर सकते हैं। narration के आसपास अपना कोई डिटेल ऐड करना हो, खुद का कुछ चीज़ ऐड करना हो, कैसे ऐड कर सकते हैं। और भी अगर ऑन फोकस आने से कुछ मैसेज वगैरह शो करना है तो कैसे कर सकते हैं। तो ये सारा का सारा डिटेल आज हम लोग देखेंगे इस वीडियो में, कैसे बनाना है, कैसे क्या करेंगे tdl कोड के थ्रू। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों अपने को Tally Prime डेवलपर ओपन कर लेना है। अगर आपके पास में Tally Prime डेवलपर नहीं है तो आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए। मैंने पुरानी वीडियोस भी कुछ डाल के रखा हुआ है, उससे आपको हेल्प मिल जाएगी कैसे Tally Prime डेवलपर को इंस्टॉल करना है आपको। और हम लोग टैली को भी दोस्तों डेवलपर मोड में ओपन करेंगे। अभी ये नॉर्मल मोड में जो टैली ओपन है इसको मैं बंद करता हूँ और डेवलपर मोड में ओपन करने के लिए विंडोज आर प्रेस करेंगे, यानी कि रन कमांड में जाना है और यहाँ पे आपको टैली का पथ डालना है और साथ में स्लैश डी वी मोड लिख के ओके कर देना है। अब मैं यहाँ पे एक कंपनी सेलेक्ट कर लेता हूँ। अभी आप देख सकते हैं कि इधर डेवलपर मोड लिखा हुआ है, gateway of Tally in developer mode करके, यानी कि अपना टैली जो है अभी डेवलपर मोड में ओपन हो चुका है। अभी हम लोग चलते हैं दोस्तों, कोई सा भी एक वाउचर ओपन कर लेते हैं। जैसे मैं यहाँ पे सेल्स वाउचर ओपन करता हूँ। अब यहाँ पे मैं narration वाले फील्ड में जाऊँगा तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इधर वी सी एच narration करके लिख के आ रहा है और यहाँ पे ये सिंपल प्रॉम्प्ट भी लिखा हुआ है और यहाँ पे वी सी एच narration. तो अब इस चीज़ को अपने को खोजना है यहाँ पे Tally Prime डेवलपर में। इसमें हम लोग कंट्रोल जे करेंगे इसके लिए। अब जो वहाँ पे वी सी एच narration लिख के आ रहा था दोस्तों, वो फील्ड का नाम है। तो यहाँ पे अपने को फर्स्ट वाले में फील्ड सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे वी सी एच narration सर्च कर लेना है। अब ये वी सी एच narration करके आ गया, इस पे जाके यहाँ पे गो करेंगे। अब दोस्तों अपना ये वी सी एच narration से रिलेटेड ये सारी चीज़ें यहाँ पे शो कर रही हैं, लेकिन इससे हम लोग को अभी कोई मतलब नहीं है। ये कैसे आपको फील्ड को खोजना रहता है वो मैंने आपको अभी बताया। अभी मैं यहाँ पे एक फाइल ऐड करता हूँ अपनी tdl file. तो यहाँ मैं फाइल में जाऊँगा, यहाँ पे new फाइल पे क्लिक करूँगा और जो भी अपने को फाइल का नाम देना है उस फाइल का नाम दे के आपको इसको सेव कर लेना है। अब जैसे मैं इसका नाम दे देता हूँ narration करके, आप कुछ भी इस तरीके का एक नाम दे सकते हैं। अभी मैंने इसको सेव कर दिया। तो सबसे पहला काम क्या करते हैं दोस्तों कि यहाँ पे हम लोग ऑटोमेटिक narration ऐड करते हैं, यानी कि जब भी आप वाउचर क्रिएट करने जाए तो ऑटोमेटिक आपका narration वहाँ पे ऐड होके आता है। तो अभी दोस्तों हमने देखा था फील्ड का नाम वी सी एच narration करके, तो यहाँ भी एक ब्रैकेट लेंगे और हैश के साथ में लिख देना है यहाँ फील्ड, ठीक है। और इधर भी वी सी एच narration करके टाइप कर देंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे। अगर अभी आपको चेक करना है सही नाम है कि नहीं है तो आप कंट्रोल के साथ में इसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं और इसमें इस लिस्ट में डिफिनेशन टाइप में आप गो करके जा सकते हैं। तो अपना सेम वही वाला फील्ड यहाँ पे भी आपको दिखाई देगा जो टैली के अंदर डिफॉल्ट डला हुआ है। अब यहाँ पे जैसे विड्थ वगैरह ये सारी चीज़ें हैं, लाइन्स हैं, लाइन फोर आप ऐड कर सकते हैं, विड्थ, तो ये सभी चीज़ें भी आप वहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अगर मैं इसको कॉपी करूँ और यहाँ पे इसको मैं अगर पेस्ट कर दूँ, अब इसमें लाइन फोर की जगह में और भी लाइंस अपने को ऐड करनी है, लाइन ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ये इसकी ज़रूरत नहीं है, ये हटा देते हैं। विड्थ आपको हंड्रेड परसेंट चाहिए तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं। यहाँ पे आप मैक्स कैरेक्टर वगैरह कुछ अगर करना है तो आपको मैक्स भी ऐड कर सकते हैं इधर इस तरीके से। तो 400 500 जितने भी कैरेक्टर आपको उधर डालने हैं, ठीक है। अगर मैं इसको अभी सेव करूं और सेव करके यहाँ पे अगर जाऊं tdl को लोड करने के लिए, मैं हेल्प में गया, tdl and add on में गया, मैनेज लोकल tdl मेरे डेस्कटॉप में पड़ा हुआ है दोस्तों, सेलेक्ट फ्रॉम ड्राइव कर लेता हूँ डेस्कटॉप, और यहाँ पे narration करके है इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये अपना सेव हो गया। अब वापस से जाके अगर मैं इसको वाउचर को ओपन करूँ और narration वाले पार्ट में चलूँ तो अब आप देख सकते हैं अपना narration पूरा यहाँ से यहाँ तक पूरा फुल आ रहा है। तो इस तरीके से आप narration की साइज वगैरह यहाँ पे बढ़ा पाएंगे, ठीक है। अब इसमें अपन ऑटो narration की बात कर रहे थे तो अपना साइज वगैरह सब बढ़ ही चुका है। यहाँ पे ऑटो narration के लिए सेट एज करेंगे तो इधर आपको सेट एज करके लिखना है, ठीक है। सेट एज में अब आपको जो भी चीज़ें वहाँ पे लेके आनी है उस चीज़ को आप यहाँ पे डाल। अब मान लीजिए मुझे सिर्फ इतना ही लिखना है, बीइंग सेल्स, ठीक है। तो मैंने इसको डबल इन्वर्टेड कॉमा में बस इतना ही ऐड कर दिया। अब अगर मैं इसको सेव करके इधर चेक करूंगा, मैंने tdl को वापस से लोड किया तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं narration में automatic being sales wide invoice number करके इतना पहले से ही आ रहा है। अब आप इसमें और कुछ कंडीशंस वगैरह भी लगा सकते हैं। अब जैसे ही इसको आप अगर परचेज में भी चेक करेंगे तो परचेज में भी यही चीज़ लिख के आ रहा है, और भी आप पेमेंट वगैरह में भी चेक करेंगे, पेमेंट में भी यही चीज़ लिख के आ रहा है। तो अब ये चीज़ हर जगह लिखी हुई है, यही सेम चीज़। इस चीज़ को आप फिक्स भी कर सकते हैं कि आपका अगर सेल्स का वाउचर रहे तो क्या लिख के आए, परचेज का वाउचर रहे तो क्या लिख के आए, और साथ में यहाँ पे जो भी वाउचर नंबर रहे वो भी यहाँ पे कलेक्ट करके आए। अगर मान लीजिए मैं सेल्स में यहाँ पे कुछ भी एक वाउचर नंबर डालूँ तो ऑटोमेटिक ये वाउचर नंबर भी यहाँ सेलेक्ट होकर आए। उसके लिए कंडीशन एक लगा देते हैं। तो ये चीज़ तो अपना लिखा ही रहेगा ऐसे ही। इसमें इफ़ लगाएंगे, इफ एक ब्रैकेट ले लेंगे, यहाँ ब्रैकेट के साथ में डबल डॉलर के साथ में लिखेंगे is sales, ठीक है। इस तरीके से is purchase, is payment, जो भी आपको वाउचर टाइप चाहिए। Is sales क्या है यहाँ पे उसको बताएंगे, कॉलन चिन्ह लगाएंगे और डबल हैश के साथ में S B voucher type, double hash के साथ में लिखेंगे वाउचर टाइप। तो जो भी अपना वाउचर टाइप रहेगा दोस्तों उस वो आएगा। अब यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज करेंगे, if is sales S B voucher type then, ठीक है। Then लिखने के बाद में ये अपना यहाँ पे narration आ जाएगा। अब इसके बाद में ये narration तो आ गया, इसके बाद में अपने को वाउचर नंबर भी ऐड करना है, यानी कि जो भी आप यहाँ पे वाउचर नंबर डालें वो साथ में narration के साथ में, ऐसे 455 डला हुआ है तो 455 narration में ऑटोमेटिक आ जाए, तो उसके लिए यहाँ पे प्लस करके VCH number भी ऐड कर दो। तो यहाँ पे लिखेंगे हैश VCH number कर। ठीक है दोस्तों, अभी अपना सेट हो गया है सेल्स के लिए। सेम ऐसे ही अपन परचेज के लिए भी सेट करेंगे। तो मैं यहाँ से लेके यहाँ तक वाउचर नंबर तक पूरा कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद में यहाँ पे इल्स if लिखेंगे और पेस्ट कर देंगे। तो ऐसे ही इल्स if else if लिख के आपको आगे तक जहाँ तक भी चाहिए वहाँ तक आप डाल सकते हैं। तो अब इस वाले में इल्स if वाले में यहाँ पे आपका is purchase कर देंगे जो वाउचर टाइप है, और यहाँ पे भी narration में भी आप चेंज कर सकते हैं आपके परचेज के हिसाब से जो भी narration है वो डाल। उसके बाद फिर जब सभी वाउचर्स का आप narration डाल चुके इस तरीके से पेस्ट कर करके, फिर लास्ट में, सबसे लास्ट में आपको लिख देना है एल्स, और इस तरीके से डबल इन्वर्टेड कॉमा दो ठो लगा देंगे, ब्लैंक हो जाएगा। अगर मतलब आपने जो भी यहाँ पे वाउचर टाइप नेम वगैरह डाला हुआ है, इसके अलावा अगर कोई भी वाउचर टाइप आए तो अपना यहाँ पे लास्ट में एल्स लगा के ब्लैंक कर देना है कि वो ब्लैंक दिखे। ठीक है, तो ये अपना कंप्लीट हो गया। इसको एक बार सेव करते हैं और चल के देखेंगे टैली। अभी मैं इसको सेव करता हूँ, टैली में जाके इसको दोबारा से लोड करेंगे, tdl को रिफ्रेश कर देते हैं। वापस से चलेंगे वाउचर में और यहाँ पे अभी देख सकते हैं आप being sales wide invoice number लिखा हुआ है। अब मैं यहाँ पे कोई सा भी इनवॉइस नंबर डालता हूँ। ठीक है, मैंने इस तरीके से एक इनवॉइस नंबर डाल दिया। अब जैसे ही मैं एंटर करूँगा आप देख सकते हैं यहाँ पे लास्ट में वो इनवॉइस नंबर ऐड हो गया, being sales wide invoice number S five fifty four करके। इसके अलावा और भी जो चीज़ें अगर आपको कुछ और भी एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड करनी है तो आप इसी में प्लस लगा के ऐड कर सकते हैं। ठीक है, बीइंग सेल्स ये वाउचर नंबर के बाद यहाँ पे प्लस लगाएंगे और जो भी आपको और भी चीज़ें ऐड करनी है, जैसे यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कॉमा लेके यहाँ पे आपको जो भी चीज़ें ऐड करनी है वो आप ऐड कर सकते हैं। ठीक है, इस तरीके प्लस लगा के तो लास्ट में फिर ये भी ऐड होके आएगा। अभी अगर इसको मैं सेव करके दिखाऊं आप, ये जैसे मैंने परचेज वाले में ऐड किया लास्ट में, तो अब मैं इधर परचेज इसमें सेल्स वाले में तो नहीं आएगा, परचेज वाले में दिखेगा। रिफ्रेश करता हूँ tdl को, अभी सेल्स वाले में इतना ही आ रहा है, अभी मैं परचेज वाले में जाता हूँ। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लास्ट वाउचर नंबर के साथ में नाम भी ऐड होके आ रहा है। तो इस तरीके से आप एक्स्ट्रा डिटेल्स ऐड कर सकते हैं। इसमें बाकी आप स्पेस वगैरह एक्स्ट्रा देना चाहें तो एक्स्ट्रा स्पेस वगैरह यहाँ पे नाम के आगे पीछे इस तरीके से ऐड कर सकते हैं, तो आपका वहाँ पे अच्छे ढंग से दिखेगा। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से आप ऑटोमेटिक narration सेट कर सकते हैं आपके वाउचर के हिसाब से, सभी आप वाउचर्स को ऐड कर करके। अब इसमें अपन एक चीज़ और ऐड करते हैं कि अगर आपको यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए कि जैसे ही आप यहाँ पे narration के पास में पहुँचे, यहाँ पे कुछ एक मैसेज पॉपअप होके आ जाए, तो मैसेज पॉपअप कैसे होके आएगा, narration ही नहीं बाकी जगह भी आप इस तरीके की चीज़ों को ऐड कर सकते हैं। अभी जैसे अपना narration के पास में मैं बोल रहा हूँ कि पॉपअप होके आएगा वो फील्ड, तो वैसे ही आप यहाँ पे लेजर नेम के पास जैसे कर्जर लेके जाएंगे वहाँ भी आप पॉपअप ला सकते हैं। सेम मेथड से तो अपना यहाँ पे V C H narration field अपनी सेलेक्ट ही है, यहीं पे हम लोग एक चीज़ ऐड कर देते हैं ऑन फोकस करके। तो यहाँ पे लिखेंगे ऑन, कॉलन चिन्ह लगाएं फोकस। ठीक है, ऑन फोकस मैंने लिख दिया और इसमें वाउचर टाइप भी आप डाल सकते हैं, किस वाउचर टाइप में आना चाहिए, सिर्फ सेल्स में आए तो यहाँ पे double at the rate is sales लिख देंगे। अगर आपको और भी वाउचर टाइप चाहिए तो इस तरीके से और लगा के double at the rate is purchase करके ऐसा भी लिख सकते। ठीक है, उसके बाद फिर अपने को ऐसा कॉलन का चिन्ह लगाना है और यहाँ पे कॉल कराना है। इधर कॉल करके लिखेंगे, मैं यहाँ पे L W L W message करके ऐड कर देता हूँ। तो अब एल डब्ल्यू मैसेज जो मैंने ऐड किया दोस्तों, ये फंक्शन है अपना। इस फंक्शन को हम लोग यहाँ पे लास्ट में कहीं भी एक जगह ऐड कर लेंगे। तो ब्रैकेट लेंगे, यहाँ लिखेंगे फंक्शन और इसको पेस्ट कर देना है। ठीक है, ब्रैकेट क्लोज करते हैं। यहाँ पे अपने को फंक्शन लिखना है। तो फंक्शन लिखने के लिए इस तरीके से आप लिख सकते हैं, डबल जीरो से स्टार्ट कर सकते हैं या टेन से स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद कॉलन का चिन्ह लगाएंगे और यहाँ पे मैसेज बॉक्स अपने को लेके आना है, तो यहाँ पे एम एस जी बॉक्स करके सेलेक्ट कर लेंगे। अब इसमें जो भी आपको मैसेज बॉक्स लेके आना है उसके ऊपर आपको हेडिंग क्या रखनी है, यहाँ पे आप हेडिंग डाल दीजिए। जैसे मैं अपनी वेबसाइट का नाम डाल देता हूँ। ठीक है, इस तरीके से। फिर उसके बाद कॉलन का चिन्ह लगाएंगे।
अब इसमें आपको मैसेज क्या लिखना है वो भी आप लिख सकते हैं। तो इधर लिखते हैं प्लीज़ राइट, ठीक है, यहाँ राइट तक लिख दिए। अब आप अगर आपको सेकंड लाइन में कुछ लिखना है, मतलब ये एक लाइन हो गई, सेकंड लाइन में दूसरा चीज़ आना चाहिए, तो आप इस तरीके से new लाइन के लिए यहाँ पे स्लैश एन लिख सकते हैं, तो यहाँ से लाइन अपनी चेंज हो जाएगी। ठीक है, इसके बाद ही यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से मैंने लिख दिया प्लीज़ राइट कंप्लीट narration करके। अब प्लीज़ राइट और कंप्लीट narration के बीच में मैंने इस तरीके स्लैश एन लगा दिया तो अपनी लाइन जो है वो चेंज हो जाएगी। ठीक है, इसको अब सेव करते हैं और चल के एक बार टैली में देखेंगे। अब यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया परचेज वाउचर, परचेज या सेल्स के लिए अपन सेट करके रखे हैं। जैसे ही अपन narration के पास में पहुंचेंगे तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं learn Wells डॉट कॉम करके लिखा हुआ है, प्लीज़ राइट कंप्लीट narration करके मैसेज आ रहा है। तो इस तरीके से आप कोई सा भी मैसेज यहाँ पे डाल सकते हैं। सेम अपन अगर यही सेल्स वाउचर के लिए भी चेक करें, क्योंकि हमने वहाँ पे ईच सेल्स और ईच परचेज दोनों डाल के रखा हुआ है। ठीक है, अभी जैसे मैं narration के पास पहुँचा तो यहाँ पे ये मैसेज अपना पॉपअप, तो इस तरीके से आप इस मैसेज को कहीं भी डाल सकते हैं। जैसे आपके यहाँ पे कोई भी वाउचर एंट्री कर रहा है, उसके कुछ याद वगैरह वहाँ पे करना है, कुछ चीज़ें रिमाइंडर वाली चीज़ें हैं, तो भी आप इस मैसेज का यूज़ कर सकते हैं। तो ये अपना मैसेज डालने के लिए हो गया दोस्त। ठीक है, अब इसके अलावा भी अपन यहाँ पे जैसे ये narration वगैरह लिखा हुआ है, तो इसके अलावा भी हम लोग अपनी खुद की चीज़ें यहाँ पे ऐड कर सकते हैं narration के आसपास। मान लीजिए आपको कुछ भी यहाँ पे लिखना है एक्स्ट्रा चीज़ें, तो आप यहाँ पे लिख भी सकते हैं। तो उसके लिए क्या करेंगे, अपने को उसके पार्ट में जाना पड़ेगा। तो पार्ट का नाम भी वही सेम रहता है। अगर मैं यहाँ पे हैश पार्ट लिख और यहाँ पे वी सी एच narration इधर लिख देता हूँ। अब यहाँ पे अगर मुझे चेक करना है वाकई में पार्ट है कि नहीं है, तो मैं यहाँ पे कंट्रोल के साथ में क्लिक कर सकता हूँ। यहाँ पे पार्ट अपना ओपन होगा, यहाँ गो करेंगे तो इधर अपन पार्ट में पहुँच जाएंगे। तो अब इस पार्ट में आ गए तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी दी हुई हैं ऑप्शन ऑप्शन करके। ठीक है, अब यहाँ पे ऐड लाइन वगैरह ऐड है, लाइन ऐड है, लाइन के अंदर फील्ड वगैरह होगा, तो हम लोग इसी तरीके से अपना भी चीज़ें इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे पार्ट में वी सी एच narration करके है, इसके अंदर में अपना खुद का डिटेल कुछ भी ऐड करना है तो यहाँ पहले तो ऑप्शन ऐड कर देते हैं ताकि अपन सेल्स वाउचर के लिए या परचेज वाउचर के लिए अलग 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 कर सके। तो यहाँ पे ऑप्शन ऐड करते हैं। ऑप्शन ऐड करने के बाद में यहाँ पे कॉलन के चिन्ह अपने को लगाने लगाते जाना है। ठीक है, मैंने यहाँ पे Learn Well सेल्स ऐसा करके लिख दिया। आप कुछ भी नाम लिख सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि यही नाम लिखना है। अब यहाँ पे ऑप्शन हमने ऐड किया है, इसके बाद अपने को डबल डॉलर के साथ में ईच सेल्स करके इसको बताना है। यहाँ पे ईच सेल्स लिखेंगे और यहाँ पे फिर कॉलम चिन्ह लगा के डॉलर के साथ में लिख देंगे वाउचर टाइप नेम। तो वाउचर टाइप नेम क्या रहे, सेल्स रहे, तो फिर अपना ये वाला ऑप्शन काम में आएगा। तो ये ऑप्शन जो ओपन ऐड किए दोस्तों, इसको कॉपी कर लेना है। अब ये जो ऑप्शन अपना ऐड हुआ है ये भी एक पार्ट ही है। तो अगर अपन ऑप्शन करके ऐड करते हैं पार्ट के अंदर तो पार्ट ही रहता है। यहाँ पे अगर लाइन रहती तो लाइन के अंदर ऐड करते ऑप्शन तो वो लाइन में आता। तो यहाँ पे इसका डिफिनीशन बनाना है तो अपन यहाँ पे लिखेंगे एक्सक्लामेटरी चिन्ह के साथ में पार्ट। ऑप्शन में अपन एक्सक्लामेटरी चिन्ह यूज करते हैं और ये नाम को यहाँ पे वापस से पेस्ट करेंगे। अब इसके अंदर में जो भी आपको लाइन वगैरह ऐड करना है, बटन ऐड करना है, वो आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे लाइन ऐड कर देते हैं दोस्त, इसका भी डिफिनीशन बना लेंगे। अब लाइन के अंदर में आता है फील्ड, tdl coding अपनी जिस हिसाब से चलती है, तो यहाँ पे फील्ड लिख का भी डिफिनीशन बनाए। अब इस फील्ड के अंदर जो भी आपको मैसेज देना है, जो भी चीज़ें ऐड करनी है, कुछ भी चीज़ें जो भी चाहें आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सेट एज करेंगे। अब जैसे मुझे कुछ अपना वेबसाइट का नाम देना है तो मैं यहाँ पे वेबसाइट का नाम दे ठीक है, ये इस तरीके से अपन narration में एक ऑप्शन ऐड करके अपना खुद का फील्ड ऐड कर सकते हैं। इस फील्ड में आप वेबसाइट का नाम दे दें या कुछ चीज़ें सेट करके रख, जैसे आपको लास्ट रिसिप्ट वगैरह भी ऐड करना है यहाँ पे, तो लास्ट रिसिप्ट वगैरह भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो लास्ट रिसिप्ट कैसे ऐड करना है पिछली वाली वीडियो आप देखेंगे, लास्ट रिसिप्ट उसमें मैंने बताया हुआ है। अब इसको रिफ्रेश करते हैं एक बार और चलते हैं टैली के अंदर। अभी मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ और यहाँ पे अब आप देख सकते हैं इधर Learnwells डॉट कॉम करके यहाँ पे लिख के आ रहा है। अभी जैसे इस पर मेरा कर्जर भी जा रहा है, यहाँ आप इसको थोड़ा कलर वगैरह देना चाहें कलर वगैरह दे सकते हैं, कर्जर ना जाए उसके लिए स्किप वगैरह करा सकते हैं, सेंटर में रहे सेंटर भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको यहीं फील्ड में ही सेट करके रख देना है। जैसे अलाइन करना है अलाइन सेंटर कर दीजिए, बैकग्राउंड कुछ देना है बैकग्राउंड भी दे, इस पर अपना कर्जर ना जाए उसके लिए स्किप भी करा सकते। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे डाल, कलर वगैरह भी देना है कलर भी दे। ठीक है, अभी अगर इसको सेव करके देखें यहाँ तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये चीज़ अपना आ रहा है। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो जरूर बताइए कमेंट करके। वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.